हेलो एवरीवन, आज हम जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं this is chapter nine dusk in mulberry English course book की बुक से चैप्टर नाइन है। वैसे तो मैंने मैक्सिमम सारे चैप्टर इस बुक के करवा दिए हैं, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और आज का जो ये चैप्टर है, चैप्टर नाइन DUSK, ये, ये मेरे किसी स्टूडेंट की बुक है, उसने लिखा हुआ है इवनिंग। होता ही DUSK का मीनिंग इवनिंग भी नहीं होती पूरी तरह से और पूरी तरह से लाइक रात भी नहीं होती है। एक बहुत ही ज़्यादा टाइम होता है मेरे हिसाब से छः से सात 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 के बीच का टाइम होता है, जिसको हम साँझ बोलते हैं ना, साँझ हो गई है, तो उस तरह से है, ठीक है। सो DUSK जो है, ये जो चैप्टर है, this chapter is written by Saki. Saki pen name है Hector ह्यूग munro का। उनका रियल नेम तो Hector ह्यूग munro है, लेकिन उनका जो पेन नेम है वो साकी है। ओके, पेन नेम मीन्स जैसे हम लोग अपना निक नेम रख लेते हैं ना, इस तरह से इनका पेन नेम होता है। पेन नेम सिर्फ राइटर्स को ही अलाउड होता है लिखना, ठीक है। ये ये एक्चुअली में ये एक ड्रामा है, ये कोई स्टोरी नहीं है, कहानी नहीं है, ये ड्रामा है। अगर आपने कभी देखा हो, जब हम बचपन में स्कूल में स्टेज शो पे, जब हम छोटे होते, छोटे क्यों अभी भी होते होंगे आपके स्कूलों में स्टेज शो होते हैं, जब हम किसी को कोई मैसेज कन्वे करना चाहते हैं तो हम ड्रामा करते हैं। सपोज़ देखा होगा बीच बीच में आपने कहीं आजकल रोड पर गर्ल गर्ल्स के बारे में अवेयर कराने के लिए लोग ड्रामे ड्रामे के रूप में लोगों को मैसेजेस देते थे। एक्चुअली ड्रामे से क्या होता है, लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है वो चीज़ कि हुआ क्या है। तो सेम यही है आज का जो ये स्टोरी है, ये भी एक ड्रामे की तरह है। ड्रामे की तरह नहीं, ड्रामा ही है, सॉरी। अब ड्रामा क्या है, इसमें कौन कौन से करेक्टर हैं या किस तरह से है, सो हम स्टार्ट करते हैं करना, ठीक है। Are you observant person? क्या आप एक ऑब्जर्वेंट पर्सन हैं? ऑब्जर्वेंट मीन्स कि आप किसी को ऑब्जर्व करते हैं। जैसे कुछ कुछ को क्या होता है, हम सामने से किसी को देखते हैं और हम उसके बारे में ऑब्जर्व करना शुरू कर देते हैं, ये ऐसा है, ये ऐसा है, एक ऑब्जर्वेशन होती है, ठीक है। Can you spot the difference between the following picture? There are six of them. Okay जी, इन्होंने हमें अब एक रिडल दे दिया है। आप ये देखो, इस पिक्चर में यहाँ पे दो पिक्चर हैं, इधर भी ये डक है, इधर भी डक है, उधर डॉग है, उधर डॉग है, इधर बेंच पे दो पर्सन बैठे हैं, इधर बेंच पे दो पर्सन बैठे हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपको एक काम करना है, ये एक मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ। इन दोनों पिक्चर्स में कहाँ पर क्या क्या आपको डिफरेंस दिख रहा है, एक मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ। सपोज जैसे ये जो बोट में जो ये लड़का बैठा है, इसके एक हाथ में ये है। दूसरे हाथ में इस पिक्चर में है, लेफ्ट हैंड साइड वाली पिक्चर में, दूसरी पिक्चर में नहीं है। ओके, ये एक ऑब्जर्व हो गई, ये एक डिफरेंस हो गया इस पिक्चर में कि यहाँ पर इसके हाथ में ये स्टिक है और इसके हाथ में ये नहीं है। ठीक है, अब आपको मुझे बाकी बताना है कि आपने इस पिक्चर में और क्या-क्या ऑब्जर्व किया। मुझे बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं लेकिन मैं बताऊंगी नहीं, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि आपने इस पिक्चर में क्या-क्या ऑब्जर्व किया। ठीक है, इंटरेस्टिंग है, मुझे ज़रूर बताना। ठीक है, सो अब हम चैप्टर रीड, रीड करते हैं DUSK. DUSK मीन्स सांझ। इस चैप्टर में क्या है, प्ले है, ड्रामा है, मैं पहले ही बता चुकी हूँ। So here is a play about a man named Norman Gortsby who pride, who prided himself on being observant. Let us read more to find out if he had, he, he was right about himself. ये जो नॉर्मन गॉड्सबाय है, इसको अपने ऊपर एक प्राइड है, बहुत ही ज़्यादा, इसको कहते हैं ना अपने ऊपर एक गौरव सा है, अपने ऊपर ये प्राउड फील करता है कि मैं एक बहुत अच्छा ऑब्जर्वेंट हूँ। मतलब मैं किसी को भी देखता हूँ तो मैं ऑब्जर्व कर लेता हूँ ये पर्सन कैसा होगा या इसके मन में क्या चल रहा होगा या इसका करेक्टर किस तरह का होगा, वो पूरा बता देता है। उसको बहुत ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर प्राउड है। सो, इस ड्रामा में कौन-कौन से करेक्टर हमें रीड करने को मिलेंगे? सो, करेक्टर, सबसे पहला करेक्टर है नॉर्मन गॉड्सबाय, जो कौन है, एक ऑब्जर्वेंट है, जो हर चीज़ को ऑब्जर्व करता है, जिसको अपने ऊपर प्राइड है कि हाँ मैं एक अच्छा ऑब्जर्वेंट हूँ। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इस ड्रामे में इसकी जो ऑब्जर्वेशन है वो काम नहीं आने वाली है, लास्ट में जाके बेवकूफ़ बन जाएगा, देखना आप कैसे। सेकेंड है हैरी क्रिस्पिन, ये नॉर्मन का फ्रेंड है, एक ओल्ड मैन है, एक यंग मैन है। जो ये यंग मैन है ये जनाब इसमें थीफ हैं, चोर हैं, जो नॉर्मन गॉड्सबाय को और हैरी क्रिस्पिन को बेवकूफ़ बनाकर इनसे पैसे निकलवा लेगा। अब देखना किस तरह से क्या ड्रामे करेगा। ठीक है, अब जो ये जो ये है क्या कहते हैं, अब इसमें एक well to do gentleman and Norman's friend, जो पूरा ड्रामा है वो कहाँ का है, हाइड पार्क लंदन। लंदन का जो पार्क है वहाँ से ये ड्रामा शुरू होता है। ओके, सो अब ड्रामे में क्या होता है, ड्रामे में ऑब्वियस सी बात है सीन होते हैं। सो फर्स्ट सीन की turn, scene one, let's read. The time is about six thirty in the evening. बताया था ना सांझ जो होती है वही सिक्स से सेवन ओ क्लॉक के बीच में होती है ना, बहुत ज़्यादा रो-, रोशनी होती है, एक, एक इवनिंग टाइप की होती है। सिक्स थर्टी बजे थे शाम के। It is a gradually getting darker, gradually means slowly, धीरे धीरे ये क्या हो रहा था, डार्क हो रहा था, मतलब अंधेरा हो रहा था। Sound of horse hooves in the distance slowly getting fainter. Sound of horse hooves क्या होता है, हूव्स होते हैं पैर, किसके, घोड़े के। आपने देखा होगा घोड़े के जो पैर होते हैं उनके नीचे ना कुछ, अ, आयरन टाइप का लगा हुआ होता है, जैसे हम लोग स्लीपर पहनते हैं, शूज़ पहनते हैं, उनके भी पैर में लगा होता है। जब वो चलते हैं ना तो बहुत ही कैसी आवाज़ आती है, बहुत तेज़ आवाज़ आती है। तो जैसी ही Sound of horse hoofs in the distance दूर से क्या आ रही थी? एक आवाज़ आ रही थी घोड़ों की स्लोली गेटिंग फेंटर जो धीरे धीरे क्या हो रही थी? कम हो रही थी। अब बेंच अब एक बेंच है कहाँ पर? सेंटर में। सेंटर में मैं आपको दिखा देती हूँ। This this is a bench ये एक बेंच है एक सेंटर में। अब बीच में कौन बैठा है? अब bench centre Norman Gortsby his friend Harry Crispin and an old man यहाँ पे एक नॉर्मन गॉड्सबाई है, उसका फ्रेंड है हैरी क्रिस्पिन और एक बूढ़ा ओल्ड आदमी है। सिटिंग ऑन द बेंच इस बेंच पर बैठे हैं okay so while Gortsby is well dressed जो गॉड्सबाई है वो बहुत ही ज़्यादा वेल ड्रेस्ड है मतलब एक अच्छा टिप टॉप बना हुआ है। The old man has a beaten look about him he is wearing an old well worn suit उसका जो लुक है, जो ओल्ड मैन है, उसका जो लुक है ऐसा है जैसे बीटन लुक मीन्स मतलब जैसे किसी ने उसको मार पीट दिया, उसके कपड़े फटे फुटे से हैं। और वो कैसे उसने कपड़े पहने हुए wearing an old well worn clothes जैसे कि फटे हुए से अजीब से कपड़े। As Gortsby look at him अब गॉड्सबाई उसकी तरफ़, बूढ़े आदमी की तरफ़ देखता है। The man gets up from the bench और वो आदमी बेंच से उठता है एंड वॉकिंग स्लोली और धीरे धीरे निकल जाता है। एग्जिट्स लेफ़्ट वहाँ से अब वो निकल गया है। ठीक है? गॉड्सबाई टू क्रिस्पन अब वो क्रिस्पन से कहता है there is something really tragic about the man इस आदमी के बारे में कुछ आपने देखा, कुछ अजीब है, कुछ गलत है। That suit is in a bad condition उसने जो अपने ऊपर सूट पहना है, ये थोड़ी सी बैड कंडीशन में है। I wonder where he is going where he is going मैं हैरान हूँ कि ये कहाँ जा रहा है। Maybe a boarding house शायद बोर्डिंग हाउस में जा रहा है। Whose rent he can barely pay boarding house means होता है एक प्राइवेट गेस्ट रूम होता है, जहाँ पर हम थोड़े से पैसे दे के ना हम रह सकते हैं और खा सकते हैं। तो वो कहता है कि ये मे भी अपने बोर्डिंग हाउस में जा रहा हो, जिसका जो रेंट है वो बहुत बेयरली बेयरली क्या होता है? हार्डली मुश्किल से पे कर पाता हो। You can not know what people are like just by looking at them अब जो उसका क्रिस्पिन है वो कहते हैं कि तुम लोगों को देख के उसके बारे में अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो कि लोग कि ये किस तरह के होंगे, क्या ये मुश्किल से दे पाएगा या कि नहीं दे पाएगा रेंट या किस तरह का है, तुम उसके लुक को देख के डिफाइन नहीं कर सकते किसी को। एज they talk अब ये आपस में ही बातें कर रहे हैं। अ यंग मैन एंटर अब एक यंग मैन की एंट्री होती है। Sit down on the bench sits down on the bench muttered mutters to himself. His action are exaggerated, drawing attention to himself. ठीक है? अब जो उसका ये जो एक्शन था एग्जैगरेटेड मीन्स क्या होता है कि किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर जो कहना होता है ना अपनी अटेंशन लेने के लिए उस तरह से। सो, गॉड्सबाई क्या कहता है? Responding to the man obvious need for attention Gortsby उससे रिस्पॉन्ड करता है ऑब्वियस सी चीज़ है उसकी अटेंशन लेने के लिए। किसकी अटेंशन लेने के लिए? ये जो यंग मैन ने एंट्री मारी है। वो बेंच पर बैठ गया, अपने आप से बड़बड़ा रहा है। अपने आप से क्यों बड़बड़ा रहा था? ताकि उसको वो जो दोनों बैठे हैं गॉड्स बाय और क्रिस्पिन उनकी अटेंशन मिल सके। ठीक है? तो अब गॉड्स बाय क्या है? उसको रिस्पॉन्ड करता है। रिस्पॉन्ड करता है ऑब्वियस सी बात है उस आदमी की वापस अटेंशन लेने के लिए। कहता है कि you don't seem in very good temper तुम कुछ अच्छे मूड में नहीं लग रहे हो, मुझे तुम्हारा मूड कुछ ठीक नहीं लग रहा है। अब यंग मैन क्या कहता है, देखो, अब पहले ही मैं बता चुकी हूँ यंग मैन चोर है। अब देखना स्टोरी में कैसे इंटरेस्ट आता है। Young man turning eagerly to Gortsby अब जो यंग मैन था वो तो वेट ही कर रहा था, इसीलिए उसने बड़बड़ाना शुरू किया था, वो तो वेट ही कर रहा था उससे वो बात करें। वो एगरली एगरली मीन्स बहुत उत्सुकता से टर्न होता है। You would not be in good temper if you were in the fix what is the meaning of fix here in the fix मतलब फेसिंग प्रॉब्लम और डिफ़िकल्ट सिचुएशन ओके अब वो यंग मैन उसको जवाब देता है कि कोई भी एक अच्छे मूड में नहीं रहेगा जब वो प्रॉब्लम और एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन फेस करेगा। मतलब अगर तुम परेशानी में हो तो तुम अच्छे मूड में कैसे हो सकते हो? वो यंग मैन जवाब देता I am in I have done the silliest thing I have ever done in my life अब वो कहता है कि आ, मैंने बहुत ज़्यादा मूर्खता सिलियस्ट वाली चीज़ें करी हैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा I have ever done in my life अपनी ज़िंदगी में। Gortsby in a disinteresting tone अब वो उसको एक बहुत ही ज़्यादा डिसइंटरेस्टिंग टोन में किसको? यंग मैन को जवाब देता है। Yes glance sideways at Crispin एक मतलब जैसे अब आप सपोज़ करो आप बीच में बैठे हो, एक फ्रेंड आपकी इस तरफ़ है, एक फ्रेंड आपकी इस तरफ़ है। आप दूसरी फ्रेंड को दिखाने के लिए कुछ बात कहते हो तो अपनी आँखों को ऐसे करते हो ना ऊपर नीचे तो उसी तरह से वो कहता है कि डिसइंटरेस्ट उसको इंटरेस्ट भी नहीं है, फिर भी वो उसको जवाब दे रहा है किसको? यंग मैन को। जब यंग मैन उसको क्या कहता है कि कोई भी इंसान अच्छे मूड में कैसे हो सकता है जब उसने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करी और अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मूर्खता वाली चीज़ें करी हों। अब यंग मैन यंग मैन कहता है I go I got to London just this afternoon with plans to stay in the Patagonian Hotel in Berkshire. Young man उसको कहता है कि मैं आज आज दोपहर में मैं, मेरा प्लान था कि मैं यहाँ पे जो बर्कशीर में एक होटल है पैटागोनियन उस होटल में क्या करूँगा, रुकूँगा। When I got there जैसे ही मैं वहाँ पर गया हूँ, मुझे क्या मिला? I found it it had been pulled down some week ago and a cinema theatre was coming up on the side कि ये जो होटल है, इसको क्या कर दिया? होटल को सिनेमा थिएटर में चेंज कर दिया, ये पूरी तरह से बदल गया है। मुझे तो लगा था यहाँ पे होटल होगा, मैं रुकूँगा, लेकिन ये तो क्या हो गया? ये तो एक सिनेमा घर में चेंज हो गया है। अब क्रिस्पिन ऑलमोस्ट स्माइल अब क्रिस्पिन की क्या होती है? एक हँसी सी निकल जाती है, वो कहता है that must have come as a shock अब वो ये कहता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा क्या हो गई? ये तो एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग सी बात हो गई है young man yes it was वो कहता है हाँ ये वो तो है। But the taxi driver who had taken me there.
Recommended another hotel some way off वो कहता है कि लेकिन जो मेरा टैक्सी ड्राइवर था, उसने क्या किया? उसने मुझे दूसरा होटल रिकमेंड किया जो कि वहाँ से थोड़ा ही आगे था। I went there मैं वहाँ गया एंड गॉट अ रूम मुझे रूम भी मिल गया। I send a letter to my people giving them the address and then went out to buy some soap अब वो कहता है कि मैं वहाँ पहुँच गया, मुझे रूम मिल गया तो मैंने एक लेटर लिखा अपने लोगों को, जो भी होते हैं ना अपने रिश्तेदार एंड ऑल तो मैंने उनको एक लेटर लिखा है और मैंने क्या किया गिविंग देम द एड्रेस और मैंने उनको वहाँ का एड्रेस दे दिया। और मैं कहाँ चला गया वेंट आउट बाहर निकल गया एक सोप खरीदने के लिए, साबुन खरीदने के लिए। वो कहता है I would forgotten to pack my soap क्योंकि मैं अपनी ना, जब मैं घर से निकला या जब मैं जहाँ से भी निकला, मैं अपनी सोप को पैक करना भूल गया। And I hate using hotel soap और मुझे बहुत ज़्यादा नफरत है होटल की सोप्स को यूज़ करने में। Then I strolled about a little and looked at the shops अब वो कहता है कि मैंने what is the meaning of strolled strolled होता है कि walked in a slow relax manner कि कोई बहुत ही अच्छा मस्ती में पर्सन चल रहा हो। एज you can see नीचे इनके मीनिंग्स लिखे हुए हैं। ओके सो वो कहता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा एक स्लोली सी रिलैक्स मूड में चल रहा था और क्या किया? किसके लिए गया? शॉप देख रहा था, दुकानें देख रहा था जहाँ से कि शॉप्स देख रहा था जिससे कि मैं क्या खरीद सकूँ, सोप खरीद सकूँ। When I decided to go back to the hotel अब मैंने डिसाइड किया कि अब मुझे होटल वापस जाना चाहिए क्योंकि मुझे तो मिल गई। क्या मिल गई? सोप मिल गई। I suddenly realise मैंने क्या रियलाइज़ किया? That I didn't remember its name और even what street it was in लो जी, अब तो ये होटल का नाम ही भूल गए। कहते हैं कि मैं तो नाम भूल गया होटल का और मुझे ये भी याद नहीं था कि जो वो स्ट्रीट है उसका नाम क्या था एक्चुअली में। ओह there is a nice situation for a fellow who has not any friends or connection in London. वो कहता है कितनी बढ़िया बात है ना, कितनी अच्छी सिचुएशन है ना, जिसका लंदन में कोई जानकार ना हो, कोई फ्रेंड ना हो, कोई दोस्त ना हो, और वो क्या करे, उसके साथ इस तरह का हादसा हो जाए, वो होटल का नाम भूल जाए, स्ट्रीट का नाम भूल जाए, कितनी बढ़िया बात है। क्रिस्पिन क्रिस्पिन कहता है well that's pretty sorry pity अब उसको क्या होती है, इस चीज़ पे दया आती है but not such a desperate situation as you seem to think it is वो, ओहो, क्रिस्पिन अब उसको कहता है कि लेकिन ये इतनी भी सीरियस सिचुएशन नहीं है, डेस्परेट मीन्स इतनी भी सीरियस सिचुएशन नहीं है जैसा कि तुम मुझे दिखाने की, जैसे कि तुम दिखाने की कोशिश कर रहे हो, जैसा कि तुम सोच रहे हो। All you have to do is to go to the nearest telegraph office and wire. अब वो कहता है कि तुम यू हैव टू डू, तुम्हें ये काम करना चाहिए कि जो तुम्हारे नियरेस्ट क्या है, टेलीग्राफ है। टेलीग्राफ क्या होता है कि जहाँ से हम मैसेजेस भेजते हैं किसको, जो भी हमारे आसपास के हमारे डियर वंस, लविंग वंस होते हैं, उन्हें हम मैसेज भेजते हैं, वो टेलीग्राफ होता है। कहते हैं कि तुम्हें टेलीग्राफ के ऑफिस जाना चाहिए और जो वायर है, वायर क्या थी, सेंड आ टेलीग्राम।
You people asking for the address, जो तुमने लिखा था, जो तुमने अभी तुमने थोड़ी देर पहले बताया ना कि तुमने एक लेटर लिखा था होटल पहुँच के, तो तुम्हें वहाँ जाके क्या पूछना चाहिए, एड्रेस पूछना चाहिए। You did send, जो तुमने सेंड किया था द एड्रेस, डिडंट यू, नहीं किया था? वो उससे पूछता है क्या नहीं किया था, किया था ना। Young man, of course I can wire my people for the address. वो कहता है कि हाँ मैं अपने लोगों से वायर कर सकता हूँ, पूछ सकता हूँ एड्रेस के बारे में, लेकिन अभी तक तो वो उन्हें मिला भी नहीं होगा। But they won't have got my letter till tomorrow, लेकिन कल क्या, टिल टुमारो, कल तक तो उन्हें मेरा letter, they won't have got my letter till tomorrow. हम्म, कल तक तो जो था ना कि कल तक तो उन्हें मेरा लेटर मिला भी नहीं होगा, मिला भी नहीं होगा, नहीं मिलेगा, वॉन्ट, सॉरी, कल तक तो उन्हें मेरा लेटर मिलेगा भी नहीं। Meantime I am without any money. Meantime means क्या होता है, इसी बीच में I am without any money, अब मैं बिना पैसे के रहूँगा। Turns to Gortsby who has been silent for a while now. और किसकी तरफ टर्न हो जाता है, गॉड्सबाई की तरफ। गॉड्सबाई, और वो क्या था, अब वो जो गॉड्सबाई है वो साइलेंट है, वो चुप है। I left the hotel with only a shilling. वो कहता है कि मैं जो होटल है वो सिर्फ ओनली अ शिलिंग, शिलिंग क्या होता है, शिलिंग होता है ब्रिटिश कॉइन थे जो कि 1971 तक चलते थे। ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ, ये दिस इज़ द मीनिंग, ये नीचे देखो, this is the meaning shilling, British coin in use till 1971, 1971 तक जो कॉइन चलते थे वो थे शिलिंग, ठीक है। वो कहते हैं कि मैं तो होटल से जब निकला था तो सिर्फ एक शिलिंग लेके निकला था, ऑन मी, जो मेरे पास है, which I use for buying the soap, जिसे मैंने यूज़ कर लिया साबुन खरीदने में, सोप खरीदने में। So here I am wandering about with two pence in my pocket and nowhere to go for a night. वो कहता है कि मैं यहाँ पे घूम रहा हूँ क्योंकि उसे पता था, वो उनको बेवकूफ़ बना रहा था कि मेरे घर वालों को तो जो लेटर है ना वो कल शाम तक नहीं मिलेगा, तो लेकिन मैं अब होटल से निकला हूँ, मेरे पास पैसे भी नहीं है, सिर्फ मेरे पास क्या है, मैं टू पेंस हैं जिन्हें लेकर मैं क्या कर रहा हूँ, वॉन्डरिंग। वॉन्डरिंग मतलब क्या होता है, घूमना भटकना। मैं घूम रहा हूँ और भटक रहा हूँ सिर्फ टू पेंस लेकर अपनी पॉकेट में। Now where to go for a night, अब जो ये रात है पता नहीं मैं कहाँ बिताऊंगा। Gortsby says nothing, he sits staring silently at the young man. Staring क्या होता है, घूरना, स्टेयरिंग। अब वो चुपचाप बैठा और क्या कर रहा है, घूर रहा है, किसको, यंग मैन को। Young man after a pause, अब जो यंग आदमी होता है, जो यंग मैन है, जो चोर है, थोड़ा चुप होता है, पॉज करता है और कहता है I suppose you think I have made the whole things up. अब वो कहता है आई सपोज यू थिंक, कहता है मुझे लग रहा है कि तुम लोग ये तो नहीं सोच रहे हो कि मैं तुम्हें उलझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये कहानी बना रहा हूँ खुद से। Crispin till with a hint of smile, अब क्रिस्पिन एक हिंट देता है स्माइल का। नो नॉट नेसेसरी, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। I remember doing exactly the same thing once in foreign city. वो कहता है एग्जैक्टली हमारे साथ एक बार फॉरेन सिटी में हुआ था, there were two of us, जहाँ पे हम दो थे, और which made forgetting the name of our hotel even more remarkable. कहता है कि एक बार हमारे साथ भी ऐसा हुआ था, हम फॉरेन में थे और हम अपने होटल का नाम भूल गए थे। लकीली, लेकिन सौभाग्य की बात है कि we remember that it was on a sort of canal, लेकिन हमें ये तो पता था कि ये कहाँ पर है, इस उसको एक लैंडमार्क पता था कि ये कैनल के पास है। कैनल क्या होता है, एक डीप रिवर जो होती है, हमें ये याद था। We got the, when we got to the canal we are we were able to find our way back to the hotel. Remember that Norman. अब वो नॉर्मन से कहता है तुम्हें याद है जब हमें ये पता था कि हमें अगर कैनल मिल जाएगा तो हम क्या हो जाएँगे, एबल हो जाएँगे अपना होटल वापस पाने के लिए। वो नॉर्मन से कहता है, कौन, क्रिस्पिन कहता है। अब यंग मैन क्या कहता है, ओह in a foreign city, foreign city में I would not mind so much, मुझे इतना बुरा नहीं लगता अगर ये काम मेरे साथ फॉरेन सिटी में हुआ होता। One could go to one's embassy, मैं एम्बेसी जाता और क्या करता, एंड गेट हेल्प देयर, और वहाँ से मदद लेता। एम्बेसी क्या होती है बच्चों, जैसे आप अगर इंडिया में कोई फॉरेनर घूमने के लिए आया, सपोज वो अपनी कंट्री का कुछ भी भूल जाता है तो वहाँ एम्बेसी जा सकता है कि जो भी कंट्री है सबकी एम्बेसी क्या है हमारी कंट्री में होती है। आप दूसरी कंट्री में जाओ तो हमारे देश की एम्बेसी डेफिनेटली वहाँ पर होगी, एक ऑफिस की तरह होता है जहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो कहता है here is one's country, it feels far more foolish to go about forgetting name. ये तो मेरा, मेरे साथ मेरी खुद की कंट्री में हो गया, इससे बड़ा मूर्खता वाला काम क्या होगा कि मैं अपनी ही कंट्री में रह के खुद उस होटल का नाम भूल गया हूँ। Unless I can find some decent chap to believe me and lend me some money. वो कहता है and I will probably have to spend the night out in the open. वो कहता है कि जब तक मुझे कोई डिसेंट कोई पर्सन नहीं मिल जाता जो मुझ पे विश्वास करे और मुझे कुछ पैसे दे दे, तब तक तो शायद जो मेरी रात है वो आज खुले में मतलब ओपन में ही बीतने वाली है। Anyway I am glad you don't think I am telling you an impossible tale. वो कहता है कि चलो मुझे खुशी है इस बात की, तुम लोगों ने मेरी एटलीस्ट बात तो सुन ली है, लेकिन I am glad, मुझे इस बात की खुशी है कि you don't think, तुमने ये नहीं सोचा कि मैं तुम लोगों को एक इम्पॉसिबल सी टेल, टेल मीन्स क्या होता है स्टोरी, मैं तुम्हें एक असंभव सी कहानी बना रहा, बता रहा हूँ या सुना रहा हूँ, तो मैं एटलीस्ट मेरी बात, मतलब उसको यंग मैन को ये लग रहा था कि वो इस सारी बातें बना रहा था, किस लिए, ताकि उन लोगों को लगे कि हाँ ये सच बोल रहा है। अब जो गॉड्स बाय होता है slowly, of course the weak point of your story is that you can't produce the cake of soap. अब जो गॉड्स बाय है वो कौन है, वो तो ऑब्जर्वेंट है, जिस जब देखो उसको तो लोगों को ऑब्जर्व करने का काम है, तो वो ऑब्जर्व कर रहा है। वो कहता है बिल्कुल सही, of course you are right, हमें नहीं लग रहा कि तुमने कोई इम्पॉसिबल टेल बनाई, टेल बनाई है, कहानी बनाई है, लेकिन जो तुम्हारी कहानी है ना उसका सबसे बड़ा वीक पॉइंट पता है क्या है, कि तुम अब तक केक शॉप नहीं दी तुमने हमें, तुम हमें केक शॉप नहीं दिखा सके अब तक, जो तुम खरीदने के लिए बाहर निकले थे, जिस पे तुमने मुझे पूरी कहानी सुना दी कि होटल का नाम भूल गया और हमने मेरे पेरेंट्स को कल तक लेटर नहीं मिलेगा और मैं एड्रेस कैसे ढूंढूँगा एंड ऑल। तो वो कहता है अब तक तुम मुझे वो नहीं दिखा सके हो। The man sits up, feels the pocket of his overcoat and jump his feet. अब जो वो आदमी होता है वो क्या करता है, ऐसी उनको दिखाने के लिए क्या करता है, अपनी पॉकेट में हाथ डालता है और उसको लगता है कि मेरे ओवरकोट में, और जंप करता है अपने पैरों के थ्रू।
उसको पता था क्योंकि उसके पास तो कुछ है ही नहीं, साबुन तो कहानी थी। Young man, I must have lost it. अब वो यंग मैन कहता है लो जी मैंने तो ये भी खो दी। Crispin, you lost your hotel, cake of soap in same afternoon. अब क्रिस्पिन बोलता है और हंसता भी है, लाफिंग नाउ, हंसता है और कहता है ले तूने तो होटल भी खो दिया और केक भी खो दी सेम आफ्टरनून, एक ही साथ तू दो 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 चीज़ें खो गया, होटल भी साबुन भी, वाह क्या बात है, तुझसे ज़्यादा केयरलेस इंसान नहीं देखा मैंने। वही चीज़ बोलता है, look like extreme carelessness to me. The man looks away and then adopting a confident posture walk off right. Crispin is still laughing. Gortsby is more restrained and smiling softly. अब जो होता है मैन होता है, जो आदमी था यंग मैन था, वो क्या करता है, एक कॉन्फिडेंट का कॉन्फिडेंस वाला पोस्चर लेता है कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं था, वहाँ से निकल जाता है। अब क्रिस्पिन अभी भी हंस रहा है और गॉड्सबाय जो है वो क्या है, वो अपनी जो उसकी स्माइल है, स्माइलिंग सॉफ्टली, चुपचाप उस चीज़ को कंट्रोल कर रहा है। Restrain, restrain means control. Gortsby, such a pity, क्या दया थी ये। Going out to get his own soap was the only true sounding part of the whole story. वो कहता है पूरी कहानी में, गॉड्सबाय कहता है मुझे पूरी कहानी में सिर्फ एक ही चीज़ समझ में आई, एक ही चीज़ सच लगी, ये जब बाहर गया अपनी सोप लेने के लिए। But he didn't realise how that could became a problem. लेकिन उसे ये महसूस नहीं हुआ ये चीज़ उसके लिए कैसे एक दिक्कत बन गई, प्रॉब्लम बन गई। If only he had the forethought. What is the meaning of forethought? Forethought होता है a careful thought to make sure that things are successful in the future. Okay, hmm, कहाँ थे हम? लो जी खो गई story. Forethought, okay. To get himself a cake soap, we would have believed him. You can't be successful con man unless you pay attention to detail. अब वो जब वो गॉड्सबाय कहता है कि ये तो ऐसा लग रहा था मुझे सिर्फ स्टोरी में वही पार्ट थोड़ा सा लगा, लेकिन इसको रियलाइज़ नहीं था। अगर प्रॉब्लम सिर्फ यही होती तो हम क्या करते, सोचते भी, लेकिन to get himself a cake soap we would have believe him. अगर उसके पास मुझे केक सोप मिल जाती तो शायद मैं विश्वास भी कर लेता उसकी स्टोरी पे, मुझे लगता भी कि हाँ इसकी कहानी सच्ची है। लेकिन वो क्या था, you can't successful a con man. अब वो उसको कहता है कॉन मैन। कॉन मैन कौन होता है? कॉन मैन होता है चालाक, चालाक आदमी, एक ऐसा चालाक आदमी जो अपनी हरकत से, सिंपैथी से या चालाकी से किसी से पैसा निकलवा ले। तो गॉड्सबाय कहता है कि अगर तुम्हारे पास सोप मिलती तो मैं विश्वास भी कर लेता, लेकिन तुम सक्सेसफुल नहीं हो पाए कॉन मैन, चालाक आदमी, unless you pay attention to details. Crispin, it was just his bad luck, ये तो उसका बैड लक है, to have come to us, हमारे पास जो आ गया, rather than anyone else, किसी और के पास नहीं गया। एनीवे anyway, अब ना क्रिस्पिन को थोड़ा सा प्राउड हो गया, उसको ऐसा लगा कि सही है हमारे पास आ गया, उसका बैड लक है, किसी और के पास जाता तो शायद उसका काम हो जाता, बट ये उसका बैड लक है कि वो हमारे पास आ गया। एनीवे let us leave, चलो यहाँ से निकलना चाहिए। We have to meet Terry for Dinner by eight हम, हमें आठ बजे क्या, आठ बजे हमें क्या करना है? टेरी के साथ डिनर भी करना है। चलो निकलते हैं यहाँ से। They stand up to leave but Crispin attention is caught something on the ground अब वो उठते हैं तो क्रिस्पिन की जो नज़र है वो कहाँ जाती है? ग्राउंड पर जाती है। It is a small oval pocket ये तो sorry packet I am so sorry packet ये क्या है? ये तो एक ओवल टाइप का पैकेट है Crispin bending to pick up the packet अब क्रिस्पिन झुकता है बेंड होता है पैकेट को देखने। What is this Gortsby oh this must be the cake of soap that's the young man was talking about. It must have fallen out his pocket when he sat down. We must find him. लो जी गॉड्सबाई कहता है कि ये तो वही केक है साबुन का जिसके बारे में वो आदमी बात कर रहा था। शायद ये उसकी पॉकेट से गिर गया है जब वो बैठा था। चलो भागो we must हमें उसे ढूंढना चाहिए और एग्जिट एग्जिट राइट हरिडली और वो बहुत जल्दी में एग्जिट हो जाते हैं। हा हा हा, ये मूर्खता वाली बात है। अभी आप स्टोरी में आगे देखोगे कि जो केक ऑफ़ सोप है वो किसका था और जो यंग मैन है वो कैसे सफल हो गया क्रिस्पिन और गोड्स बाय गॉड्स बाय को ठगने में। Let's see very interesting so scene two पे आते हैं। अब सीन टू में क्या है, वो लोग फटाफट से निकल जाते हैं पार्क से और किसको ढूंढते हैं? उसको ढूंढते हैं, यंग मैन को ढूंढते हैं। Path leading away from the park Gortsby and Crispin walking quickly वो वहाँ से निकलते हैं तो बहुत तेज़ी से looking out for the young man young man को ढूंढते हुए they see him in the distance walking by the canal Crispin calls out अब वो क्या करते हैं, वो उसको थोड़ी दूरी पे देख लेते हैं और क्रिस्पिन क्या करता है, उसको आवाज़ लगाता है। Crispin hey you hey you young man who lost his hotel वो कहता है, ओ आदमी जो अपना होटल खो चुका है। The man turns around अब आदमी टर्न होता है थ्रू एन एंग्री बहुत गुस्से से उनको देखता है। They walk up to him Gortsby वो जो यंग आदमी था उसके तो भाव हो गए ना, अब उसको लगता है, ओहो, आ गए मेरे पास, मन में सोच रहा होगा। अब गॉड्स बाय उसके पास आता है holding out the cake of soap उसके हाथ में क्या था, उसने पकड़े हुआ था वो साबुन का जो केक उसको वहाँ पे मिला था। The proof of your story has turned up. It must have it must have slipped out of your overcoat pocket when you sat down on the seat. अब उसको क्या कहता है कि ये जो है तुम्हारा ये प्रूफ है तुम्हारी कहानी का, तुम्हारी कहानी जो है प्रूफ हो गई है, ये शायद क्या हो गया है, it must have slipped out of your overcoat, ये तुम्हारे ओवरकोट से स्लिप हो गया था। When you sat down on the seat, जब तुम सीट पर बैठे हो गए तो ये तुम्हारी ओवरकोट से स्लिप हो गया है। We saw it on the ground after you left, after you left, जब तुम वहाँ से चले गए तो क्या हुआ, हमने ये देखा कि ये ग्राउंड पर पड़ा हुआ था। You must excuse our earlier disbelief. अब वो उसको क्या करता है, सॉरी फील करता है कि जो हमने तुम पे डिसबिलीव किया, जो हमने तुम पे विश्वास नहीं किया, उसके लिए हमें क्या करो, एक्सक्यूज़ करो, माफ़ करो। दो I am sure you see it all looked impossible to believe without the cake of soap. वो कहता है कि तुम इस चीज़ को समझ सकते हो, I am sure you see it all looked impossible. अगर तुम हमें केक ऑफ सोप नहीं देते तो ये क्या था, इम्पॉसिबल सा था, हम कैसे विश्वास करते तुम पर बिना केक ऑफ सोप के। Now it's only fair that we should help you with what you need. कहता है कि हाँ अब ये एक फेयर डिसीजन होगा हमारा कि हम तुम्हारी मदद कर पाए। क्यों? क्योंकि अब हमें तुम्हारी पूरी स्टोरी पर क्या हो गया, फेथ हो गया। क्यों फेथ हो गया? जस्ट बिकॉज कि उनको एक जो वो केक ऑफ सोप था उनको मिल गया, इसी की वजह से उन्हें क्या हो गया, विश्वास हो गया उसकी स्टोरी पर। और उसने क्या किया, गॉड्स बाय और क्रिस्पिन ने उससे सॉरी भी फील किया और उसको ये भी कहा, उसको ये भी बताया कि हम तुम पे बिल्कुल विश्वास नहीं करते, ये इम्पॉसिबल सा था, हमें केक ऑफ सोप मिल गया इसलिए हमने तुम पे क्या कर लिया, बिलीव कर लिया। अब वो क्या कहते हैं, व्हाट यू नीड, अब हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं जो भी तुम्हें ज़रूरत है। Holding out his hand with a sovereign in, sovereign in, sovereign क्या है, एक ओल्ड ब्रिटिश कॉइन होते हैं, सिक्के होते हैं, तो यही उसको चाहिए था यंग मैन को पैसे, ठीक है। तो वो अपनी गॉड्स बाय जो है अपनी पॉकेट में हाथ डालता है और निकालता है। If the loan, if the loan of a sovereign is any good to you, अब मतलब ये जो तुम्हारे सोवरियन है, सोवरियन मीन्स जो ओल्ड ब्रिटिश कॉइन है, चलो ये तुम्हारे शायद कुछ एक अच्छी ये जो लोन है, लोन क्यों कहता है वो उसको, लोन वर्ड उसने क्यों यूज़ किया, क्योंकि उसको पैसा वापस चाहिए था, किसको, गॉड्स बाय को, तो इसलिए लोन वर्ड यूज़ करता है कि लो ये पैसा तुम्हारी शायद किसी तरह से मदद कर पाएगा। The young man puts his hand out the out and takes the coin. अब वो यंग आदमी पॉकेट में हाथ डालता है, sorry young man puts it puts his hand out and takes the coin. Young man अब अपनी पॉकेट से हाथ बाहर निकालता है और कॉइन ले लेता है। अब गॉड्स बाय क्या कहते हैं, here is my card with my address, ये लो ये मेरा कार्ड है और ये मेरा एड्रेस है। You can return the money and the and day this week. वो कहता है कि अब तुम मेरी जो मनी है, जो मेरा पैसा है, इसीलिए उसने लोन वर्ड यूज़ किया था गॉड, किसने, गॉड्स बाय ने, कि जो मेरा पैसा है अब तुम क्या करोगे, इसे रिटर्न कर दोगे इसी वीक जो डे है। And here is the soap, और ये तुम्हारी soap, don't lose it again, दोबारा मत खो देना। It's been a good friend to you. अब वो क्या होता है, अब उसको एक अच्छी फ्रेंडशिप के तरीके से उसको बोलता है, it's been a good friend to you. Young man, lucky thing you finding it, hmm, thank you. The young man turns and starts walking away at a fast pace, exit right. अब देखो वो क्या कहता है, हॉल्टिंगली यंग मैन जो है अब उसको लकी थिंग जो कहता है कि तुम्हें एक बहुत ही ज़्यादा लकी थिंग मिली है जो तुमने ढूंढा है, यू आर फाइंडिंग इट, जो तुमने ढूंढा है लकी थिंग है। हॉल्टिंग मीन्स क्या होता है, झिझकते हुए, थैंक यू, क्योंकि वो अंदर से थोड़ा सा डरा हुआ था। अब देखना क्या होता है स्टोरी में। अब वहाँ जो यंग मैन होता है वो फटाफट फास्ट, फास्ट पेस मतलब क्या होता है, तेज चाल से वहाँ से निकल जाता है। Gatsby as the two friend walk back the way they had come, अब वो उसी रास्ते से वापस आते हैं जिस रास्ते से वो गए थे, मतलब पार्क वाले रास्ते से। Poor boy, he almost broke down, it must almost broke down, broke down मतलब स्टार्टिंग क्राइंग, रोने ही वाला था। कौन? देखते हैं कौन है भाई। It must have been such a relief to find a way out his problem. Okay, ये वही है, यंग मैन को कहता है। कौन कहता है? गॉड्स बॉय कहता है कि वो जो पुअर बॉय है, मतलब दया वाले वर्ड यूज़ करके कहता है कि वो बस रोने ही वाला था, चलो उसकी प्रॉब्लम जो है उसका उसको रिलीफ मिला, शांति मिली। It's a lesson to us not to be too clever in judging people by circumstances. अब जो गॉड्स बॉय है, जो वो अपने आप को बहुत बड़ा ऑब्जर्वेंट समझता था, कहता है कि लो जी आज हमने एक लेसन सीख लिया कि हमें ना लोगों को जज करने में ज़्यादा चालाकी नहीं दिखानी चाहिए। Lesson to us not to be clever, हमें ज़्यादा चतुर नहीं बनना चाहिए लोगों को, पीपल बाय सर्कमस्टांसेस, की लोगों को हम जज करने जो बैठ जाते हैं ना उनके सर्कमस्टांसेस के अकॉर्डिंग, हमें ज़्यादा ना चालाक नहीं बनना चाहिए। अब देखो सीन थर्ड में क्या होता है, अब आप लोग इतना हंसोगे लास्ट में। Scene third, Gortsby and Crispin are passing, passing by the bench they were sitting on earlier. अब जो वो वहाँ थे, जिस रास्ते से वो आए थे उस रास्ते पे क्या करते हैं, वापस जाते हैं ना, तो गॉड्सबाय एंड क्रिस्पिन क्या करते हैं, वहीं पर वापस जाते हैं। और जहाँ पर वो पहले बैठे हुए थे, अब वो क्या देखते हैं कि जो ओल्ड मैन है, who had been sitting there earlier, जो ओल्ड मैन पहले वहाँ पर बैठा हुआ था, looking for something on the ground, ground पर कुछ ढूंढ रहा है। Gortsby curiously, have you lost anything sir? अब वो उससे बहुत उत्सुकता से पूछता है, सर तुम्हारा कुछ खो गया है क्या? गॉड्सबाय पूछता है किससे? ओल्ड मैन से। Still bending over the grass muttering to himself, वो जो बूढ़ा आदमी है वो अपने ही मन में क्या कर रहा है, बड़बड़ा रहा है। मटरिंग मीन्स होता है मन में ही बड़बड़ाना। फनी थिंग, क्या ये मजाक हो गया, funny, how easily these things just disappear, now where could it be. अब वो बूढ़ा आदमी खुद से ही कह रहा है कैसे इतनी आसानी से चीज़ें गायब हो जाती हैं, कहाँ गई, वेयर इट कुड बी, खुद से ही बोलता है। गॉड्स बाय फिर पूछता है अगेन बट लाउडर, अब तेज़ी से पूछता है, have you lost anything sir, आपने कुछ खो दिया है क्या? अब ओल्ड मैन, ओल्ड मैन कहता है, turning turning around looking worried, इधर उधर देखता है बहुत दुखी होकर, oh nothing much young man, just a cake of soap. वो कहता है कुछ नहीं, बस एक केक ऑफ सोप था, मतलब साबुन का टुकड़ा था। इस it must have slipped out of my pocket, ये ज़रूर मेरी पॉकेट से गिर गया है। व्हेन आई गॉट अप, जब मैं उठा, you have not seen seen it have you. अब उसको कहता है तुमने नहीं देखा। कर्टेन नीचे हो जाते हैं। हा हा हा, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। सोचो क्या बीता होगा गॉड्सबाय पे। अपने आप को बहुत बड़ा ऑब्जर्वेंट समझता था, अपने आप को बहुत ज़्यादा चालाक समझता था कि मैं तो सबको ऑब्जर्व कर सकता हूँ, लेकिन लास्ट में क्या हो गया, बन गया बेवकूफ़ एक यंग मैन से। ओके, होप आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। थोड़ी सी लॉन्ग हो गई है बट नो इशू, मैंने पूरा चैप्टर कवर <laughs> कर दिया है। ओके, बहुत अच्छी स्टोरी थी, मुझे भी बहुत मज़ा आया। आप लोग जब से आप लोगों को भी बहुत इन्जॉय किया होगा। ओके, आपको स्टोरी पसंद आए तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you so very much.